चीन जब भारत के ऊपर ताबड़तोड़ हमले कर रहा है, पूरे Gallwan Valley पर अपना दावा ठोक रहा है, जिसको भारत ने खारिज भी कर दिया है, और खबर यही है, रिपोर्टें यही हैं कि जो पेंगोंग लेक है Ladakh इलाके में, उसमें वो लगभग लगभग आठ किलोमीटर का अतिक्रमण कर रखा है। इस बीच जो मैं आपसे कहने जा रहा हूं उसको सुनकर आप चौंक जाएंगे। मैं भी चौंका हुआ हूं। और वो क्या बात है दोस्तों, क्या चीन भारत से डरा हुआ है? फिर से कह रहा हूं, क्या चीन भारत से बिल्कुल डरा हुआ है? दोस्तों, अगर एक रिपोर्ट की बात की जाए, एक अंतर्राष्ट्रीय डेवलपमेंट की बात की जाए, तो ये बहुत बड़ा कारण इस चीज को बल देता है कि हो सकता है कि चीन के हमले के पीछे, अतिक्रमण के पीछे वो भारत विरोधी उसका जो डर है वो बढ़ चढ़कर बोल रहा है। क्या है वो बात? दरअसल दोस्तों, ग्यारह जून को ग्यारह जून को अतिक्रमण पहले से ही है और उनको कुछ न कुछ शक सुबह हो गया होगा, लेकिन ग्यारह जून को America ने एक कानून पास किया है, वो चीन के रोंगटे खड़े कर देने वाला है। और वो क्या है, ये रिपोर्ट छपी है और उस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि चीन ने PDI, Pacific Pacific Deterrence Initiative नाम के एक प्लान को मंजूरी दी है, जिसके लिए सात बिलियन डॉलर भी तुरंत के तुरंत दे दिए हैं। तो ये पैसिफिक डिटरेंस इनिशिएटिव है क्या? दरअसल चीन की कपकपी इसी से छूटी हुई है, डर उसमें समाया हुआ है और इस बात से इसका पता चलता है कि सत्रह जून को सत्रह जून को, जी हां, पंद्रह सोलह की रात गलवान में बीस भारतीय सैनिक शहीद हुए। सत्रह जून को चीन के military PLA, People's Liberation Army का एकमात्र जो अंग्रेजी में वेबसाइट है उस पे एक खबर छपी और उसी दिन उसी दिन चाइनीज स्टेट टेलीविजन पे एक खबर आई और वो खबर इसी पीडीआई को लेकर था, पैसिफिक डिटरेंस इनिशिएटिव को लेकर था। चीन को डर है कि जो America ने ये इनिशिएटिव लिया है वो सीधे सीधे चीन पर निशाना साधता है, चीन को घेरने की पूरी कवायद है और अगर इस पीडीआई में भारत शामिल हो गया तो उसके लिए जीना मुहाल हो जाएगा। ये पीडीआई है क्या? ये पीडीआई है क्या? सबसे पहले जो 17 जून को जो China के स्टेट टेलीविजन और जो China मिल नाम के, चिन मिल के नाम से जो वेबसाइट है उसमें जो बात कही गई है, और जब वहाँ की बात आती है फ्री प्रेस तो है नहीं, वो स्पोक्स पर्सन होते हैं चीन की सरकार के, उसमें यह साफ-साफ कहा गया है कि भारत को चेताया भी गया है, उसमें एक मैसेज भी देने की कोशिश की गई है कि भारत एक स्वायत्त मिलिट्री के रूप में, एक स्वायत्त ताकत के रूप में बैलेंस ऑफ पावर के लिए चलता रहा है, तो वो चले। मतलब ये नहीं कहा गया कि वो चले, मगर ये एक हिदायत जैसी चीज उसमें रखी गई है, दी गई है। इसका मतलब सब जानते हैं कि अगर चीन का मुकाबला एशिया में या फिर विश्व स्तर पर पूरी दमखम के साथ कोई कर सकता है, भले ही अभी नहीं कर पा रहे हो, लेकिन अगर कोई कर सकता है तो वो क्षमता भारत में है। और वो किसी कीमत पर भारत को पीडीआई में, पीडीआई ज्वाइन करने से रोकना चाहता है। क्यों रोकना चाहता है? क्योंकि पीडीआई के प्लान के मुताबिक, पीडीआई के प्लान के मुताबिक प्रशांत महाछा-, महा, प्रशांत महासागर क्षेत्र के मुताबिक, उस प्लान के मुताबिक यही है कि America अपना पूरा दमखम लगाएगा ताकि जो चीन बदमाशी उधर दक्षिणी China सी में कर रहा है या पूरा एशिया में करने की कोशिश कर रहा है, तो जो अगर America की मिलिट्री सुपीरियॉरिटी को बने रहना है तो ये पीडीआई ही उसका उत्तर है। और इस पीडीआई में बिना भारत के रहे, भारत के ज्वाइन किए बगैर जो है, जो America का प्लान है वो भी सफल नहीं हो सकता। तो भारत इस पीडीआई इनिशिएटिव के सेंटर में है। हमने पहले ही देखा कि क्वाड, जिसमें जापान, ऑस्ट्रेलिया वगैरह हैं, और एक इसी तरह का ईडीआई यूरोप में भी, यूरोप में है, जिसको यूरोप डिटरेंस इनिशिएटिव बोलते हैं। प्रारूप वही है, लेकिन जो एशिया में पीडीआई है उसका भारत अभिन्न अंग हो सकता है। शायद चीन वालों को इसका सुराग मिला हो कि भारत इसके बारे में अच्छे से सोच रहा है और इसको ज्वाइन कर सकता है। मैं फिर आ रहा हूं कि है पीडीआई क्या। पीडीआई ये है कि जो America अपने दोस्तों के साथ, अपने पीडीआई मेंबर के साथ, वो तमाम लड़ाकू विमान, मिसाइल, जिसमें एफ थर्टी फाइव भी शामिल है, और चलता फिरता बेस बनाएगा, तैनाती करेगा और उसमें जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर, जितना भी सैनिक साजो सामान देने की ज़रूरत है वो दिया जाएगा। निश्चित सी बात है कि अगर चीन America को टक्कर दे रहा है तो अपने अहाते में, जिसको अहाता मानता है सो कॉल्ड, वहां पर America के इस प्रयास को वो विफल करना चाहेगा और उसका प्रयास तभी विफल हो सकता है जब भारत इस पीडीआई का सदस्य नहीं होता है। तो पीडीआई को रोकने के लिए, भारत की एंट्री पीडीआई में रोकने के लिए ऐसा करो कि भारत को परेशान करो, भारत को तंग करो और गलवान में घुस जाओ और पैंगोंग में घुस जाओ और पूरा जो 4000 किलोमीटर है उसके ऊपर आग लगाओ, ताकि भारत दब जाए, भारत इसमें प्रेशर में आ जाए और भारत जो है इसमें ज्वाइन ना करे। प्लान यही है पीडीआई का कि 21-22 तक 21-22 तक इसको पूरी तरह से ऑपरेशनल बना दिया जाए। वो बहुत दूर नहीं है, बहुत नजदीक है। इसमें यह भी कहा गया है कि ऐसी चीजें भी लगाई जाएंगी कि ताकि चीन के संभावित क्रूज या हाइपरसोनिक मिसाइल आदि को रोकने की भी क्षमता हो। यानी जो America का जो सुपीरियॉरिटी है, प्रभुत्व है, जो नंबर वन मिलिट्री है, वो उसकी पूरी ताकत ये प्रशांत इनिशिएटिव में झोंकने की बात है। ये अब भारत के ऊपर निर्भर करेगा कि मौजूदा परिस्थितियों में तमाम अपने विकल्पों को देखते हुए कौन सा प्रैक्टिकल स्टेप भारत लेता है, भारत इस पीडीआई में शामिल होता है कि नहीं। लेकिन जिस तरह से चीन ने जो ये पूरी स्थिति बनाई है, भारत को डराने, धमकाने और भारत पर के जमीन पर कब्जा करने का जो मुहिम चलाया है, उसमें शायद भारत के लिए भी ऑप्शन कम बचता है, क्योंकि चीन के खिलाफ जो पावर्स हैं उसके खिलाफ उसमें जो है भारत को शामिल होना पड़ेगा। ये एक बात है, देखना ये पड़ेगा कि भारत कौन सा फैसला करता है। हो सकता है इस बात की चर्चा है कि हो सकता है कि बदले हुए हालात में भारत एक नया फैसला करे, चीन को का मुकाबला करने के लिए एक नया प्रयास करे, ये हो सकता है। दरअसल मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा पीडीआई के अलावा कि कई दिनों के बाद, छह दिनों के बाद, शुरू में मध्यस्थता करने के लिए ख्वाहिश जाहिर की थी डोनाल्ड ट्रंप ने, अमेरिकी राष्ट्रपति ने, उन्होंने अपनी चुप्पी तोड़ी है। और उस चुप्पी तोड़ने के क्रम में उन्होंने कहा क्या है, हालांकि ये बात सही है कि उनके विदेश मंत्री ने जरूर कहा था कि ये China जो है रोग स्टेट है, मतलब क्रिमिनल है, दूसरा, जो उनके सेनेट के जो मेजॉरिटी लीडर हैं मिच मैकॉनल, उन्होंने ये जो भारत पे जो आक्रमण हुआ, जो अतिक्रमण हुआ, आक्रमण और अतिक्रमण एक ही जैसा है, उसको उन्होंने जो है उन्नीस सौ बासठ से तुलना की थी। ये बात हो रही थी, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप चुप थे। हो सकता है इस चीज से घिरे हो, क्योंकि एनएसए जो उनके पुराने थे बोल्टन, उन्होंने एक सनसनीखेज आरोप लगा दिया कि उन्होंने दोबारा राष्ट्रपति बनने के लिए चीन की मदद मांगी थी। अब ये पता नहीं क्या है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने चुप्पी तोड़ी है। और उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने ये कहा है कि जो बॉर्डर है, जो Ladakh बॉर्डर है, भारत चीन का जो बॉर्डर है, एलएसी है, वहाँ स्थिति खराब है और वो भारत और चीन दोनों से बात कर रहे हैं। तो क्या डोनाल्ड ट्रंप इस मामले में घुस चुके हैं? अगर ये दोस्त के जैसा घुसे हैं, भारत के दोस्त के रूप में घुसे हैं और पंचायती न करके एक मदद करने की दृष्टि से घुसे हैं, और जो पीडीआई है, इन सब को जोड़ के देखा जाए तो शायद ये अच्छी खबर भी हो सकती है। एक अंतिम बात इस वीडियो में, पूर्व सेना अध्यक्ष भारत के जनरल वीपी मलिक ने कहा है कि हमें टू फ्रंट वॉर के लिए, टू फ्रंट वॉर कश्मीर और Ladakh के इलाके में, उससे इनकार नहीं किया जा सकता, हालांकि संभावना कम है, ऐसा उन्होंने कहा है। और दूसरी बात उन्होंने ये भी कहा है, उन्होंने ये भी कहा है कि आज के डेट में भले ही टेक्नोलॉजी में चीन भारत से आगे हो, लेकिन मिलिट्री दमखम में अगर युद्ध थोपा गया चीन द्वारा तो भारत इसका मुकाबला करने में सक्षम है। देखना यह होगा कि आगे आने वाले दिन क्या बोलते हैं, क्या कहते हैं, क्या डेवलपमेंट होता है और जो रिपोर्टें छपी हैं उस पीडीआई को लेकर भारत अपना कौन सा ऑप्शन चुनता है। धन्यवाद।